सिर्फ दो और तीन चीज़ें चाहिए और देखेगा फिर इसका कमाल के यह दो चमस कच्चा दूद है मेरे पास उगला हुआ भी ले ले टेंशन की बात नहीं है और मेरे पास यह बेकिंग सोडा आदा टी स्पून दो चमस दूद में मैंने शामिल करना है दो चमस दूद में आदा टी स्पून बेकिंग सोडा खाने वाला सोडा इन दोनों चीज़ों को मिक्स करेंगे और एक चीज़ रहां में और इसमें शामिल करनी है और वो है सबसे बड़ा सिक्रेट वो है ग्लेस्रिन ग्लेस्रिन आपके चेरे पर डाउट पर भी खतम करती है आपके जूद की नमी पूरी करती है चेरे पर चमक लेके आती है ग्लो लेके आती है एक चाय वाला चमस हम दो चमस दूद में एक चाय वाला चमस ग्लेस्रिन के शामिल करेंगे और आदा टी स्कून बेकिंग सोडा बस ये तीन चीज़े होगी ये तीनों चीज़े आपके गर में अवेलेबल होगी शायद कुछ गरों में ग्लिस्ट्रेन नहीं हो तो टेंशन की बात नहीं है मेडिकल स्टोर से आपको 25, 30, 40, 50 रुपे में मिल जाएगी मुझे एग्जेक्ट नहीं पता लेकिन 400 पे से ज्यादा नहीं होगी तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर ले पहली आप्शन तो ये है कि से शावर बाटल में आप डाल लीजिए और उसके जरी अपने चेहरे पर ये आपने हाथों कर स्प्रे करिए तो इसी सुरत में ये सप्रे हो पाएगी कि आपका बेकिन सोडा अच्छी तरह से मिक्स हो चुका हो चीज़ों कहीं ये आपका मिक्सर त्यार हो गया और ये मिक्सर बहुत महंग है आपको नहीं बता कि इतना महंग है और जब आप इससे अप्लाई करेंगे जब आप दूसरे आप से पूछेंगे कि आपने क्या लगा है तो ये इसकी किमत बढ़ जाएगी तो मैं आपको करके दिखाऊंगी कॉटन बॉल की मदद से इससे अप्लाई करें चेरे पर ब्रॉश की मदद से किजिए या आप किजिए इससे किससे मुझे बूल गया कॉटन बॉल से ब्रॉश से या आप किसी भी तरह से शावर बाटर से लेकिन वीडियो मैं दुबारा से नहीं बना सकती थी हाँ आप इन तीनों चीज़ों से किसी भी तरह से बस बात ये कि आपने इससे अप्लाई करना है अप्लाई करने के बाद ये खुशक हो जाएगा खुशक होने के बाद आपने इसके उपर दूसरी दफ़ा से फिर अप्लाई करना है इस सिर्फ ग्लिस्रिन रहेगी है दूद अच्छी तरह से जज़र हो गया आपको आप इसमें फरक देखते जाएगे इसके उपर सेकेंड लियर में फिर से अप्लाई करना है उदर दूद का कलर भी चेंज हो रहा है पर डेजन मैटर कोई मस्का नहीं कलर चेंज हो रहा हो थी दर स्कीन का कलर भी चेंज हो रहा है अच्छा जी दो लियर्स ये डे टाइम के लिए बता रहे हूं लेकिन एंड पे आपको एक मशवरा दूंगी जो मुफ्त में है आपने किस तरह से इसके अप्लाइ करना है अब ये मैंने तकरिबें इसको एक गांटा लगा रहने दिया और अब मैंने वाश करने के बाद रिजल्ट आपके सामने है इस बर मैंने अपने गिले राइंड आपको नहीं दिखाया गिले हाद दिखाने के वैद रूभाद नजर नहीं आया تو मैंने आपको हाद बॉन्नchte डुनों ड्राइ करके दिखाया प्रोटिंग लोशन हमने निकाल दिया कि कि इसको अप्लाइट करने से आप लोगों को बाज़ा परक नहीं दिखता कुछ दोस्ती ऐसे वैसे सब को दिख जाता है यह रिजल्ट आपके सामने है I hope कि सब को ही दिख गया होगा मुझे बजीद दिखाने की जरूरत नहीं फिर भी इसके बाद मैं इसका एक और पार्ट भी बनाएगे जिसमें दुबारा से आपको मैं अपना रिजल्ट आप शो परूंगी दोनों हैंड्स को और सदेख ली दि राइट हैंड और लफट हैंड कुछी तरह से देख ली दिए मैंने कोई लाइटिंग कम जयदा नहीं कि सब कुछ आपके सामने है and that's it यह हमारा महेंगे से महेंगा मिक्सचर त्यार है अब हम चलते हैं मश्रे की तरफ और लेसन की तरफ मुझे सांस भी चड़के बोल बो और उसका रिजर्ट में जाने के बाद आप लोग के साथ उसको शियर करों यह तो हम सब जानते हैं यह कुछ दोस्त नहीं भी जानते हैं कि ग्लिस्ट्रेंग कितने फायदे की चीज़ है तो मेरा मश्रा अप सब को यह है कि कोई भी आप ब्यूटी से रिलेटेड कोई रेम होता है दो चमच तो मिली जाएंगे उसमें इक चमच ब्लिस्ट्रेंग के शामिल के विए थोड़ा सा बेकिंग सोड़ा शामिल के रिए और बेकिंग सोड़ा ऑप्शनल है आप इसको स्किप करना चाहें तो छोड़ दें से आपके रिजर्ट को खास फरक नहीं पड़ेग कि आप दूद में ब्लेस्ट्रेंग मिलाएंगे शावर बाटर में इसको डाल लीजिए और इससे आपने अपने चेरे पर स्प्रे करना है स्प्रे करने के बाद आपने इसको दो मिनिट तक मलने है अपने चेरे पर हलके हाथ से दो मिनिट के बाद आप अपने चेरे को दो चेहरा वाश कर लेने के बाद दुबारा से अपने चेहरे पर इसे मिक्सर करें सप्रेक करें और सो जाएगे हलता सा ड्राय होने दें ताके बिस्तर कर आपनी उसके बाद आप सो जाएगे और सुबो के अपने चेहरा दो लें, दो रातों के अंदर आपको वाजा परक नजर आ सकता है तो दो रातों में भी आपको वाजा परक नजर आ जागा बलके एक रात में वाजा परक आपको दिखाई देगा, यह ब pearor. दस्टरमेडी में आप लोG के साथ शेयर ते शेयर एक जिसमें कोई expense नहीं है, आपके इतने इतना खर्चा नहीं आ रहा, कोई बड़ी महंगी चीज़े नहीं है, कोई rocket science नहीं है, कोई tension की बात नहीं है, इन दोने चीज़न चीज़ों को बिक्सर को महफूस कर लीजिए, फ्रीज में चार पास दिन आपका चार्ज हैगा, और आप आपने बस इसको इस्तमाल करना है, लगाते जाएगे, गोरे उटे जाएगे, ये remedy आप लोग के लिए special sharing या मेरी, आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया, तो इसे सबस्क्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए, ताके हर आने वाली नौटिफिकेशन आपको मिल सके। और इस बाई के आइकन को प्रेक कर लिए इस तरह हमारे आने वाली तमान वीडियो आप तक पाउस देए और आपको मिल सकते हैं।